हेलो एवरीवन, नमस्ते। तो आज मैं जो ये रीडिंग करने जा रही हूँ ये ट्वेंटी फिफ्थ जनवरी बर्न पीपल के लिए होगा और यहाँ पे मैं एक्सप्लेन करूँगी about your future financial condition, about your career life and of course आपके फ्यूचर के स्पाउस के बारे में इन डिटेल में भी बताऊँगी, ठीक है। और ये जो रीडिंग है ये timeless है और general reading है और ये फॉर बोथ मेल्स और फीमेल्स हर किसी के लिए है। और मेरे जितने भी रीडिंग्स होते हैं ना गाइस, सारे ही timeless होते हैं और general reading भी होते हैं। तो आप लोग जब भी चाहो मेरी जिस भी रीडिंग को रेफर कर सकते हो अकॉर्डिंग टू योर प्रॉब्लम्स और आप लोगों को उसका सोल्यूशन मिल जाएगा। और मेरे ब्लेसिंग्स तो हमेशा आप लोगों के साथ ही रहती है guys. So take care and be safe. तो अभी हम देखते हैं कि आपके कार्ड्स क्या हैं। तो मैंने यहाँ पे आप लोगों के लिए तीन कार्ड्स निकाले हुए हैं, justice card, the fool card and eight of cups card. तो पहले मैं आपके बारे में कुछ स्लाइड सा इंफॉर्मेशन दे दूंगी and after that I will explain about your future spouse और आपका करियर, फाइनेंस, हर एक चीज़ के बारे में इन डिटेल में बता दूंगी। तो पहले आपके बारे में, तो मुझे जो यहाँ पे आप दिख रहे हो ना, अगर आपके करंट सिचुएशन की मैं बात करूं तो आप किसी एक चीज़ से भाग रहे हो। आपको ऐसा फील हो रहा है दैट आपने जो चाहा है अपनी लाइफ में वो आपने अब तक पाया नहीं है। आप बहुत ही ज़्यादा हताश टाइप फील कर रहे हो। यू आर फीलिंग लाइक आप टायर्ड हो चुके हो, कुछ ना कुछ छूट रहा है आपकी लाइफ से, ऐसा आपको फील हो रहा है। आपको ऐसा लगता है दैट आप जो डिजर्व करते हो या फिर आप जो चाह रहे हो ना वो आपको मिल नहीं रहा है। एंड आपके लाइफ में हर एक चीज़ सडन सडन हो रही है। मीन्स ऐसी टर्निंग पॉइंट्स आपके लाइफ में आपने देखी हुई है जहाँ पे कि आपको समझ में ही नहीं आता कि यार ये चीज़ कैसे हो गया मेरे साथ। Not in that worse way, means मैं बहुत ज़्यादा ख़राब वे में नहीं बोल रही हूँ, मैं ऐसे बोल रही हूँ कि आपको ऐसा फील होता है कि आपके लाइफ में जो होता है आइदर सडन हो जाता है और कभी-कभार उस चीज़ में डिले होता है, कुछ ना कुछ गलत हो रहा है, आपको ऐसा फील हो रहा है, ठीक है। ये आपका करंट सिचुएशन है जो कि मैं देख पा रही हूँ। लेकिन गाइस एक चीज़ मैं बता दूं आप लोगों को, एक चैनल मैसेज है आप लोगों के लिए कि बहुत ही जल्दी आप कहीं पे ट्रैवल करने वाले हो, थोड़े लॉन्ग डिस्टेंस जगह पे आप जाने वाले हो, चाहे वो आपके करियर से कोई रिलेटेड कोई काम हो या फिर आपके लव लाइफ से रिलेटेड कोई काम हो या फिर आपके खुद की कोई दूर के आपके कोई रिलेटिव हैं उनके घर आप जा रहे हो, ठीक है। लेकिन आप घर से दूर बहुत जल्दी जाने वाले हो एंड उसी दौरान जब आप ट्रैवल करोगे ना, रोड ट्रिप मुझे मुझे ज़्यादा दिख रहा है that you love that road trip. Okay, आप जैसे कि um, हम लोग ट्रैवल करते हैं ट्रेन्स में, देन फ्लाइट में या फिर बसेस पे, लेकिन आपको रोड ट्रिप का बड़ा शौक है, आपको अच्छा लगता है रोड ट्रिप्स पे जाना, जहाँ पे कि आप नई नई जगहों को देख सकते हो। उस तरह का आपका मुझे थोड़ा ने, नेचर दिख रहा है जहाँ पे कि आपको हरियाली बहुत, बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है, नेचर से आपको बहुत ज़्यादा प्यार है, पेट्स आपको बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं। आपके अंदर मुझे थोड़ा फेमिनिन साइड दिख रहा है, चाहे आप लड़का हो या लड़की हो, ठीक है, वो साइड मुझे थोड़ा दिख रहा है आपके अंदर। तो जब आप कहीं पे एक ट्रैवल करोगे ना, तो उसी दौरान आपकी मुलाकात आपके स्पाउस के साथ होगी। आप जहाँ पे जा रहे हो शायद आपके स्पाउस वहीं पे रहते होंगे या फिर वहीं या फिर उस जगह पे काम करते होंगे, क्योंकि मुझे यहाँ पे थोड़ा फॉर्मल फॉर्मल टाइप की वर्ड्स दिख रहे हैं। मीन्स आपकी जो मुलाकात होगी ना वो थोड़ी फॉर्मल वे में होगी, मीन्स बहुत ज़्यादा फ्रेंडली वे में आप बात नहीं करोगे। आपकी जो फर्स्ट मीटिंग होगी आपके स्पाउस के साथ वो बहुत ही ज़्यादा फॉर्मल वे में होगी। स्टिल uh, आप पहली नज़र में उनको पसंद कर लोगे and he or she has that attraction towards you, उनको भी आप बहुत ज़्यादा अच्छे लगोगे। uh, यहाँ पे मुझे लस्ट थोड़ा ज़्यादा दिख रहा है, लव uh, होगा लेकिन लस्ट मुझे बहुत ज़्यादा ज़्यादा ही दिख रहा है, ठीक है। तो नेचर की अगर मैं बात करूँ तो आपके अंदर थोड़ा मुझे इनोसेंस दिख रहा है, इमोशंस की कदर करते हो आप, फ्रेंड्स आपके लाइफ में बहुत ज़्यादा मायने रखते हैं एंड ऑफ कोर्स आपकी खुद की फैमिली के लिए आप किसी भी हद तक जा सकते हो। तो आपके अंदर मुझे वो फेमिनिन क्वालिटी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग दिख रही है, एज वेल एज आपके अंदर मुझे थोड़ा गुस्से का इश्यू भी दिख रहा है दैट कभी कभार आप बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाते हो, आपके कंट्रोल के बाहर हो जाते हो आप, आ, लेकिन जेन्युइन रीज़न की वजह से आप गुस्सा करते हो। मीन्स आपके अंदर मुझे वो मैस्कुलिन साइड भी दिख रहा है, ठीक है। बैलेंस्ड पर्सनैलिटी है, जहाँ पे कि uh, मुझे ये दिख रहा है दैट uh, आप हर एक चीज़ को प्रॉपर वे में करना पसंद करते हो, लेकिन कभी कभार चीज़ें बिगड़ जाती हैं एंड uh, इसी चक्कर पे आपको थोड़ा गुस्सा आता है, आपका वो सब मुझे थोड़ा दिखा। तो पहले मैं बात करती हूँ आपके करियर एंड फाइनेंशियल कंडीशन के बारे में, ठीक है, एंड उसके बाद आपके फ्यूचर स्पाउस के बारे में बात करेंगे। तो करियर की बात करूँ तो आपके नियर फ्यूचर में आप जिस भी करियर फील्ड में एंटर करने वाले करने वाले हो, वहाँ पे आप दूसरों को सर्विस प्रोवाइड करोगे, ठीक है, दूसरों की हेल्प करोगे। And because of that help ना, दूसरे मीन्स आपका नाम कभी भुला नहीं पाएँगे, आपका नाम याद रखेंगे हमेशा। आपका काम, जो भी फील्ड में आप काम करोगे ना, वहाँ पे आप ऐसे दूसरों की हेल्प कर रहे हो, जैसे कि डॉक्टर हो गया, इंजीनियर हो गया, डिफेंस फील्ड हो गया, या फिर फाइनेंस सेक्टर, ठीक है। मतलब मुझे उस तरह का थोड़ा काम दिख रहा है जहाँ पे कि आप दूसरों के लिए काम कर रहे हो, सेल्फलेस होके काम कर रहे हो, ठीक है। एंड शायद आपके पेरेंट्स भी जो हैं, फादर हैं या आपके कोई भैया हैं जो कि आर्मी या डिफेंस में उनका इंटरेस्ट है या फिर वहाँ पे काम कर रहा है, वो भी मुझे दिख रहा है। एंड you know what, एक चीज़ मुझे दिख रही है दैट आपके फ्यूचर स्पाउस जो होंगे वो आपके फैमिली फ्रेंड होंगे, मीन्स आपकी फैमिली उनकी फैमिली को जानती होगी, उस तरह का थोड़ा कनेक्शन मुझे दिख रहा है, फॉर्मल कनेक्शन भी दिख रहा है। मीन्स आपके फादर जहाँ पे काम कर रहे होंगे, ये पर्सन वहीं पे काम कर रहे होंगे, मतलब एक कनेक्शन दिख रहा है मुझे आप दोनों के बीच में, एक डोर है। And because of that door आप ये पर्सन से मिल जाओगे बहुत ही जल्दी। मुझे वेरी सून टाइप का वर्ड्स मेरे सामने आ रहे हैं जहाँ पे कि यही मुझे दिख रहा है दैट आप बहुत जल्दी मिलने वाले हो आपके पर्सन से, लेकिन आपकी शादी बहुत जल्दी नहीं हो नहीं होगी। मीन्स आप पहले मिलोगे आपके पर्सन से, डेट करोगे एंड आफ्टर दैट शादी करोगे, उस तरह की चीज़ें, ठीक है। और आपके बेबीज तीन चार साल बाद ही आपकी दोनों के लाइफ में आएँगे। तो करियर की बात करूँ तो आप जो भी करियर फील्ड में रहोगे वहाँ पे ऑनेस्टी के साथ काम करोगे एंड सर्विस प्रोवाइड करोगे दूसरों को, दूसरों के लिए काम करोगे। एंड फाइनेंशियल कंडीशन की अगर मैं बात करूँ आपकी तो वो भी मुझे अच्छा दिख रहा है। मीन्स बहुत ज़्यादा रिच मुझे ऐसे नहीं दिख रहा है, बट फाइनेंशियली आप स्टेबल रहोगे, एक इंडिपेंडेंट पर्सनल पर्सनैलिटी होगी आपकी खुद की, जहाँ पे कि आपको पैसे खर्च करना अच्छा लगता है, ये मुझे दिख रहा है। पर आपको सेव करना भी पसंद है, आप पैसे बहुत ज़्यादा सेव करते हो एंड वही नेचर फ्यूचर में आपको आगे लेके जाएगी, ठीक है। तो आप एक बहुत अच्छे सेवर भी हो, पैसे भी सेव करते हो एंड दूसरों को भी सेव करते हो। मीन्स दूसरे अगर कोई प्रॉब्लम में पड़े हैं लाइक योर फ्रेंड्स, तो आप आप ऐसे पर्सन हो जो कि पहले जाके उनकी हेल्प करते हो। तो वो नेचर मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा आपके अंदर, ठीक है। और अगर मैं साइंस की बात करूं तो आप या आपके पर्सन आइदर एयर साइन के हो सकते हो, लिब्रा यहाँ पे स्ट्रांगली दिख रहा है, या फिर वाटर साइन के हो सकते हो, कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस, ठीक है। और अभी हम बात करते हैं आपके फ्यूचर स्पाउस के बारे में। एक चीज़ है कि अगर आप चाहो तो गवर्नमेंट सेक्टर पे भी ट्राई कर सकते हो अगर आप चाहते हो तो, क्योंकि आपका स्कोप है यहाँ पे, लेकिन आपको थोड़ा हार्ड वर्क करनी पड़ेगी, क्योंकि अगर आप यहाँ पे आप मेहनत नहीं करोगे ना तो आपको जो फल है वो गॉड आपको नहीं देंगे, ठीक है। तो वही मुझे दिख रहा है यहाँ पे कि आपका सक्सेस आपको अगर पाना है तो हार्ड वर्क करनी पड़ेगी। आप बैठे रहोगे, बोलोगे कि सब कुछ सही हो जाएगा, नहीं होगा, ठीक है। तो इसी चक्कर में मुझे वही दिख रहा है दैट आपको थोड़ी हार्ड वर्क करनी पड़ेगी। तो अभी हम बात करते हैं आपके फ्यूचर स्पाउस के बारे में। तो गाइस मुझे जो यहाँ दिख रहा है आपके जो फ्यूचर के पार्टनर होंगे या होंगी वो थोड़े फ्रीडम लविंग पर्सनालिटी होगी उनकी, बचकानी साइड थोड़ी होगी। मीन्स यहाँ पे मुझे एक इंसान मैच्योर दिख रहा है, एक इंसान आ, का एज थोड़ा ट्वेंटीज के अंदर दिख रहा है, ठीक है। तो एज गैप रहेगा five to eight years, ten twelve years का नहीं होगा, पाँच से आठ साल का एज गैप रहेगा आपके एंड आपके पर्सन के बीच में। लेकिन एक इंसान मैच्योर है, एक थोड़े आ, कम एज पे है। तो आपके जो स्पाउस होंगे वो फ्रीडम लविंग होंगे, उनके उनको रोक टोक बिल्कुल भी नहीं पसंद है। कोई अगर उनको एडवाइस करे वो भी ये पर्सन को बिल्कुल भी नहीं अच्छा लगता। बहुत ही ज़्यादा एडवेंचरस इंसान है, रिस्क टेकर आप बोल सकते हो। हाइकिंग जाते हैं अपने फ्रेंड्स के साथ, स्विमिंग करने जाते हैं अपने फ्रेंड्स के साथ। तो ऐसी ऐसी जगह पे जाएंगे ना ये पर्सन जहाँ पे कि हाई रिस्क इन्वॉल्व होगा। Even because of that their nature ना, उनके खुद के पेरेंट्स उनको बोल रहे हैं कि यार इतनी ज़्यादा ये सब हरकतें क्यों करता रहता है या क्यों करती रहती है, हम कितने ज़्यादा टेंशन में आ जाते हैं। तो ये पर्सन को इंटरफेरेंस पसंद नहीं है, चाहे वो उनके खुद के पेरेंट्स ही क्यों ना हो। इंडिपेंडेंट साइड से मुझे दिख रहा है बहुत ही ज़्यादा फ्री स्पिरिटेड पर्सनालिटी होगा ये पर्सन का। इंटेलिजेंट होंगे, मीन्स स्मार्ट जिसे बोलते हैं ना, वो होंगे। एंड फेस वाइज बहुत ज़्यादा यूथ साइड से दिख रहे होंगे, थोड़ा इनोसेंट फेस होगा, मीन्स जैसे बेबी फेस बोलते हैं ना, uh, उस तरह का फेस होगा इनका। और इनकी लाइफ में जब एक ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा होगा एट that time आप ये ये पर्सन से मिलोगे। मीन्स ये पर्सन एक आ, नए काम में एंटर कर रहे हैं, नई जॉब एक नई जगह पे जा रहे हैं एंड आप भी उसी जगह पे जा रहे हो किसी भी काम से, ठीक है। तो कुछ ना कुछ ये पर्सन की लाइफ में जब चेंज हो रहा होगा ना, एट that time आप ये पर्सन से मिलोगे। और ये पर्सन को थोड़ा खर्चा करने का शौक रहेगा, चाहे ये लड़का हो या लड़की हो, बहुत ज़्यादा पैसे उड़ाते हैं ये पर्सन, क्योंकि मुझे वही दिख रहा है कि ये पर्सन शायद घर में एक लौते होंगे या फिर सबसे छोटे होंगे, ठीक है। तो सबके लाडले भी हैं, तो कोई इनको ज़्यादा कुछ बोलते भी नहीं है, तो ये पर्सन बहुत ज़्यादा खर्चा भी करते हैं। लेकिन अभी ये पर्सन के मन में वो थोड़ी थोड़ी मैच्योरिटी आने लगी है दैट इनको खुद की रिस्पॉन्सिबिलिटी खुद उठानी पड़ेगी, और बहुत जल्दी एक इनहेरिटेड प्रॉपर्टी ये पर्सन को मिलने वाली है। एक आ, क्या बोलूँ उसे, महल नहीं बोलूँगी मैं, बंगलो बोल सकते हो आप, ठीक है। जो कोठी होती है ना, जो बहुत बड़े आ, पुरखों की जो आ, पुरखों ने मीन्स बहुत मीन्स ये पर्सन के ग्रैंड ग्रैंड पेरेंट्स की एक बैंग बंगलो होगी या फिर एक घर, बहुत बड़ा घर होगा, जो कि ये पर्सन को विरासत में भी मिलने वाली है, ठीक है। तो ये पर्सन का जो फाइनेंशियल कंडीशन मुझे बहुत अच्छा खासा दिख रहा है, मीन्स इनकी जो फैमिली होगी उनके पास आ, आ, क्या बोलते हैं उससे, ज़मीन जायदाद बहुत ज़्यादा होगी। ये लोग फार्मिंग भी करते हैं और बहुत ज़्यादा ट्रेडिशनल साइड से मुझे दिख रहा है जहाँ पे कि ट्रेडिशंस को हमेशा बचाए रखते हैं, मीन्स फॉलो करते हैं ट्रेडिशंस को, इनकी बिलीफ सिस्टम्स है, इनकी कल्चर के अकॉर्डिंग काम करते हैं। लेकिन इनकी फैमिली ट्रेडिशनल साइड से है, लेकिन आपके पर्सन जो है वो थोड़े मॉडर्न साइड से मुझे दिख रहा है। इनको आ, समाज, सोसाइटी, लोग क्या कहेंगे ये सबसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है। और रोमांटिक साइड से मुझे दिख रहा है, ठीक, मीन्स आप जब ये पर्सन से मिलोगे ना, at that time you will feel कि आप थोड़ा कश्मकश में आ जाओगे। आपका फर्स्ट इंप्रेशन यही रहेगा कि यार ये पर्सन एक्चुअल में गुस्से वाला है या फनी टाइप का है या क्या है। मीन्स आप एक ही दिन में ये पर्सन के कई सारे रूप देखोगे। जैसे कि आप वर्क फील्ड में अगर मिल रहे हो ये पर्सन से तो बहुत ज़्यादा सीरियस साइड से रहेंगे, मीन्स जस्टिस लवर टाइप के uh, ये इंसान होंगे, जहाँ पे कि uh, ये इंसान कोई गवर्नमेंट सेक्टर में होंगे, लॉ फील्ड में हो सकते हैं, लॉयर हो सकते हैं, जज हो सकते हैं, आर्मी ऑफिसर हो सकते हैं, या फिर ये इंसान कोई डॉक्टर या इंजीनियर हो सकता है, ठीक है। मुझे उस साइड से ही ये पर्सन का प्रोफेशन दिख रहा है जहाँ पे कि ये पर्सन बहुत ही ज़्यादा स्ट्रिक्ट, डिसिप्लिन काइंड ऑफ इनका पर्सनालिटी होगा। अगर ये पर्सन बहुत कम एज के होंगे तब भी ये पर्सन के अंदर वो क्वालिटी आप देख पाओगे, ठीक है। एंड थोड़े टाइम के बाद आप देखोगे कि ये पर्सन अपने फ्रेंड्स के साथ बहुत मस्ती कर रहे हैं, हंस रहे हैं, मतलब बहुत फनी वे में बिहेव कर रहे हैं। तो एक ही दिन में आप ये पर्सन के दो दो फेसेस को देख पाओगे, तो आप थोड़े कंफ्यूजिंग स्टेट पे आ जाओगे कि यार ये इंसान खड़ूस है या बहुत ज़्यादा फनी है। मतलब उस टाइप का आपके पर्सन के अंदर एक नेचर होगा जहाँ पे कि काम के वक्त ये इंसान एक अलग टाइप के नेचर शो करता है एंड पर्सनल लाइफ पे ये इंसान बहुत ही ज़्यादा फन लविंग पर्सनैलिटी को रिफ्लेक्ट करता है, ठीक है। और आपके पर्सन को एक चीज़ है कि झूठ से सख्त नफरत होगी, उनको अच्छा नहीं लगता होगा कि कोई भी इंसान आके इनको झूठ बोल दे, ठीक है। और ये इंसान ने शायद कभी किसी को डेट नहीं किया है, क्योंकि मुझे ये इंसान बहुत ही ज़्यादा कम एज से दिख रहा है और अभी अभी शायद ये पर्सन अपने जॉब में एंटर किए हैं या फिर बहुत कम एज से ये पर्सन ने काम करना शुरू कर दिया है, ठीक है। और आपके साथ बहुत ज़्यादा लॉयल रहेंगे। आपको एक रेस्पेक्ट जो हर रिलेशनशिप का आधार होता है कि रेस्पेक्ट ईच अदर को देना, ये पर्सन आपको भी रेस्पेक्ट देंगे एंड आपके लिए कुछ भी कॉम्प्रोमाइज़ करने के लिए रेडी रहेंगे ये पर्सन। मीन्स मुझे वही दिख रहा है कि आपसे प्यार कर बैठेंगे ये पर्सन पहली नज़र में, भले ही वो इमोशंस प्यार को हाइड करना शुरू कर दे पहली पहले बार एंड थोड़े टाइम के बाद ये पर्सन हिम्मत करके आपके पास आके आपको प्रपोज करेंगे। अगर आप मेल हो तो ये आप जा रहे हो अपने पर्सन के पास उनको प्रपोज करने के लिए थोड़ी हिम्मत दिखा के, तो उस तरह की मुझे थोड़ी यहाँ पे सिचुएशन दिख रही है, ओके। तो पहले तो है साइकिल्स रिवोल्यूशन फेज। आप एक फेज से गुजर रहे हो, हो and because of that reason ना मुझे यहाँ पे वही दिख रहा है कि डिले हो रहा है थोड़ा। आप चाहते हो कि आप किसी को डेट करो, आपके लाइफ में कोई आए जो कि जिसका सपोर्ट आपके ऊपर हमेशा रहे, लेकिन वो काम हो नहीं पा रहा है, डिले हो रहा है। लेकिन सरप्राइजिंगली आप आपके पर्सन से बहुत जल्दी मिल जाओगे एक फॉर्मल सेटिंग में, ठीक है। कुछ ना कुछ फॉर्मल होगा, आइदर कोई सेमिनार आप अटेंड करने जा रहे हो या फिर कोई आपके कोई फ्रेंड कहीं पे काम कर रहे हैं, आप वहाँ पे जा रहे हो, कुछ ना कुछ फॉर्मल होगा ही होगा एंड आप उसी तरह की सिचुएशन में आपके पर्सन से मिलोगे एंड आफ्टर that आपका एक लक जो बोलता है ना वो चमक जाएगा। मीन्स आपकी लाइफ में भी सब अच्छी अच्छी चीज़ें होना शुरू हो जाएगी। सी यंग पर्सन, तो आपके पर्सन जो हैं वो यंग हो सकते हैं आपसे या फिर आप उनसे यंग हो सकते हो। एक पर्सन मैच्योर है, एक पर्सन यंग है, ठीक है। आपके पर्सन बहुत ज़्यादा इंडिपेंडेंट साइड से हैं, बहुत ज़्यादा करेजियस होंगे, फ्रीडम लविंग पर्सनैलिटी होगी, ये मैंने बोला था। पेशेंस ये पर्सन के अंदर कूट कूट के भरा हुआ होगा। और यहाँ पे मुझे वही दिख रहा है दैट आप दोनों जब पहले पहली बार मिल जाओगे ना एंड After that within two to three months ये पर्सन एक्शन लेंगे आपकी तरफ and they will propose you. एक स्ट्रॉन्ग फाउंडेशन यहाँ का कार्ड आया है आपके लिए, मीन्स यहाँ पे आपके शादी के बाद डिवोर्स ये सब नहीं होगा एंड आपका जो ये मैरिज होगा ये लव मैरिज होगा, ठीक है। यहाँ पे मैंने कुछ लव मैसेजेस कार्ड्स भी निकाले हुए हैं जस्ट टू नो कि आपके फ्यूचर स्पाउस के मन में आपके लिए क्या भावनाएँ होंगी। I dream about you every night. तो आपके पर्सन जब आपको पहली बार देखेंगे आफ्टर दैट ये आपके बारे में ड्रीम करना शुरू कर देंगे, नॉटी नॉटी थॉट्स आएंगे उनके मन में, वो मतलब <clears throat> फिदा हो जाएंगे आपके ऊपर, ठीक है। I carry you in my heart in a special place reserved for you only my love. तो ये इंसान के लाइफ में कभी कोई लड़का या लड़की नहीं आए हैं, ठीक है। आप जो होगे वो पहले होगे ये पर्सन के लाइफ में, ठीक है। और I will meet you soon. और एक चीज़ है कि ये इंसान आपको कभी धोखा नहीं देंगे और बहुत जल्दी आके आपको प्रपोज भी करेंगे। ओ my God, sexual trader card से मैं, मैंने एक कार्ड निकाला था दैट आप ये देख सकते हो यहाँ पे नाइट ऑफ चैलिसेस। तो एक चीज़ है गाइस, आप दोनों का ये जो बॉन्डिंग होगा ना, ये पहली ही नज़र में आप दोनों एक दूसरे को दिल दे बैठोगे। यहाँ पे मुझे अ, दोनों के ही साइड से अ, प्यार दिख रहा है, लस्ट भी दिख रहा है, जहाँ पे कि आप दोनों एक दूसरे अ, के लिए किसी भी हद तक जाने के लिए रेडी रहोगे। एंड शादी से पहले भी मुझे यहाँ पे इंटीमेट मोमेंट दिख रहा है आप दोनों के बीच में, जहाँ पे कि आप दोनों एक दूसरे को एक्सपीरियंस करना चाहोगे एंड रोक नहीं पाओगे आप दोनों एक दूसरे के करीब आने से, ठीक है। मीन्स आ जाओगे आप दोनों एक दूसरे के करीब शादी से पहले, ठीक है। तो वही मुझे थोड़ा दिखा, क्योंकि यहाँ पे आपका जो रिलेशनशिप है ना ये लस्ट के आधार पे पहले स्टार्ट होगा एंड आफ्टर दैट लव आएगा। यहाँ पे मैंने कुछ प्रोफेशनल कार्ड्स भी निकाले हुए हैं, तो ये आपका करियर हो सकता है या फिर आपके पर्सन का करियर हो सकता है। Marine engineer, modelling sector, mechanical engineer, engineering field बहुत ज़्यादा स्ट्रांगली आ रहा है, YouTuber, media business, reporter, photographer, ठीक है। और uh, मैंने यहाँ पे कुछ नेम इनिशियल्स भी निकाले हुए हैं आपके फ्यूचर स्पाउस के। तो जो उनका नाम होगा ना वो L W E O G D या फिर ए से शुरू होने के चांसेस मुझे यहाँ पे दिख रहे हैं, ठीक है।
और यहाँ पे अगर मैं इन शॉर्ट बताने जाऊँ तो आपकी लाइफ में एक ट्रांसफॉर्मेशन आने वाला है एंड आफ्टर दैट ट्रांसफॉर्मेशन आप अपने स्पाउस से मिल जाओगे। आपको कोई जॉब ऑफर आएगा या फिर आप कहीं पे ट्रैवल कर रहे हो, उसी दौरान ही आपका मुलाकात होगा आपके स्पाउस के साथ। और यहाँ पे मुझे एक प्यारी सी लव स्टोरी दिख रही है, ठीक है, जहाँ पे कि स्टार्टिंग में थोड़ी सी नोकझोंक होगी आप दोनों के बीच में, that innocent fight and after that आप दोनों एक दूसरे के प्रति अट्रैक्ट होना शुरू हो जाओगे। शादी से पहले भी इंटीमेट मोमेंट मुझे दिख रहा है आप दोनों के बीच में। तीन चार साल बाद आपके बच्चे होंगे आफ्टर योर मैरिज, ठीक है। तो वही सब चीज़ें मुझे दिख रही है, ठीक है। आपके लाइफ में ओवरऑल मुझे सब कुछ सही दिख रहा है, कोई दिक्कत की बात नहीं है यहाँ पे। तो ये था reading guys twenty fifth January born people के लिए। तो अगर आप लोगों को मेरे जो रीडिंग्स होता है वो रेजोनेट करता है या फिर आप लोगों को सुनना ही अच्छा लगता है तो आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, लाइक कर सकते हो एंड शेयर भी कर सकते हो अपने फैमिली फ्रेंड्स एंड कलीग्स के साथ। और मेरी ब्लेसिंग्स हमेशा आप लोगों के साथ ही रहती है गाइस। इसी तरह ही लव, प्यार, इंटरेस्ट दिखाते रहो मेरे चैनल को। Take care and be safe. Love you all. Thank you. Bye.